Hello everyone, welcome to our channel The Online Coaching. This is Shruti Keshavani. So today is a class of MS Excel shortcut key. आज की क्लास में हम MS Excel की सिंपल Shortcut keys के बारे में जानेंगे, ठीक, कि ताकि हमें किस तरीके, अगर डेली लाइफ में हम MS Excel का यूज़ कर रहे हैं तो उसकी सिंपल कीज के बारे में हम जानेंगे कि किस तरीके से हम शॉर्टकट ईजिली यूज़ कर सकते हैं MS Excel में, ठीक। तो आज की क्लास में हम MS Excel की Shortcut keys के बारे में जानेंगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले, क्लास को स्टार्ट करने से पहले चैनल को लाइक कर दीजिए, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, और जिन्होंने और, और सारी क्लासेस यानी कि ये वीडियो ज़रूर शेयर करें अपने फ्रेंड्स को, अपने भाई बहनों को, जो भी कंप्यूटर के कोर्सेज के बारे में जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो उन्हें ज़रूर शेयर करें। तो चलिए आज फुल ही ऑन प्रैक्टिकल वे में जानते हैं कि MS Excel के Shortcut keys को किस तरीके से हम यूज़ करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं shortcut keys of MS Excel. तो सबसे पहले हम आ जाते हैं डेस्कटॉप में और MS Excel में आते हैं। तो विंडो प्लस आर करेंगे और एक्सेल को लिखेंगे और एंटर करेंगे। ये भी एक शॉर्टकट की है और MS Excel में आ जाएंगे। तो MS Excel में हमें सिंपल कुछ, मैं आपको सिर्फ सिंपल सी MS Excel की Shortcut keys बताना चाहूँगी जो हम मोस्टली यूज़ करते हैं और थोड़ी मतलब सिंपल होती है। अगर हम डेली लाइफ में MS Excel में वर्किंग कर रहे हैं, डेटा बना रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें हम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ वीक्स की, तो अगर मैंने सिर्फ संडे लिखा, S A U N D Sunday, simple हमें संडे मैंने अगर लिखा है और मुझे, मैं चाहती हूँ कि सारे जो वीक डेज के नेम है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाए, तो सिंपल कुछ नहीं करना है, यहाँ से आपको क्लिक करना है सेल पे। जब आप देखो प्लस वाली साइन बन के आ रही है तो सिंपल से इसे ड्रैग करते जाइए। देखिए ऑटोमेटिक आपके नीचे ये नेम आ रहा है, फ्राइडे, सैटरडे, संडे मैंने लिखा है। देखिए डे जो स्टार्ट होता है हमारा वो संडे से ही होता है। हमने यहाँ ड्रैग की और इसे सिंपल से हम ड्रॉप कर दे रहे हैं, छोड़ दे रहे हैं, तो ऑटोमेटिक ये हमारे वीक्स आ गए हैं। ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा और बड़ा कर दे रही हूँ ताकि आपको अच्छे से विजिबल हो। ठीक, तो सिंपल से आप इसे ड्रैग करके, अब ऐसा नहीं है मैंने सेल नंबर ए वन में लिखा है तो आप वहीं पे करो, तो मैं इसको फिर से एक बार आपको अच्छे से बता दे रही हूँ। तो मैंने ये इसका थोड़ा सा सेल बढ़ा लिया है साइज। ठीक, अगर मैंने रो नंबर मतलब थर्ड में हूँ तो अगर मैं यहाँ भी लिख ले रही हूँ, सिर्फ आपको फर्स्ट नेम लिखना है डे का, संडे, और यहाँ पे आप जब आएंगे तो यहाँ देखिए प्लस की साइन बनेगी। जैसे ही आप यहाँ कर्सर रखोगे तो कई तरीके का आपको एरो में पॉइंटर दिखेगा, जैसे कि स्टार वाला, ठीक। तो हर पॉइंटर अलग अलग वर्किंग करता है, ठीक। तो जब आपको प्लस वाला पॉइंटर दिखे तो आप इसको सिंपली ड्रैग करते जाइए और जब तक सैटरडे आ जाए फिर सैटरडे को यहाँ पे क्लिक करना मतलब छोड़ दीजिए, ऑटोमेटिक आपके सारे वीक्स आ जाएंगे। तो था ना ईजी, हमें सारे वीक्स लिखने भी नहीं पड़े और वीक्स आ गए। वेनसडे का साइज थोड़ा और बढ़ाना है, आप सिंपल से इसको प्लस ले जाइए उसी के ऊपर कॉलम में और थोड़ी सी साइज इसकी क्या कर दीजिए, इंक्रीज कर दीजिए। तो ये आपकी साइज हो गई, पूरे वीक्स आ गए, ठीक। तो चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट। अगर मुझे, मैं जैसे सपोज that ये वाले सेल पे या ये वाले रो में वर्किंग कर रही हूँ, तो सबसे पहले रो और कॉलम आपको पता होना चाहिए। तो याद रखिएगा ए बी सी डी जितने भी अल्फाबेट्स दिए हैं और जो ये वर्टिकल लाइन, यानी कि ये जो लाइन आपको दिख रही है लंबी लाइन, वर्टिकल लाइन इसे बोलते हैं, यानी कि ये वर्टिकल होती है जिसे हम कॉलम बोलते हैं, यानी कि ए बी सी डी ये कॉलम हो गई और वन टू थ्री फोर हमारे रोज हो गए जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, यानी कि ये जो लेटी हुई लाइन आप देख रहे हैं हॉरिजॉन्टल, ये हॉरिजॉन्टल आपके रोज हो गए। तो सपोज that मैं यहाँ पे हूँ या फिर सिक्स वाले रो में हूँ, अभी मैं देखिए रो में हूँ, फाइव यहाँ पे शो कर रहा है। अगर मुझे या इसी रो के लास्ट रो में जाना है तो मैं क्या करूंगी, तो मैं एक एक एरो की यूज करूंगी या फिर मैं यहाँ पे जाकर स्क्रॉल करूंगी, तब पता नहीं कितना मैं करती जाऊंगी तब जाके, क्योंकि बहुत सारे नंबर ऑफ रोज होते हैं, ठीक है। तो हम कैसे जाएंगे, तो अगर हमें लास्ट रो पे जाना है, अगर किसी भी यानी कि वन टू थ्री फोर फाइव किसी भी नंबर के लास्ट रो पे आपको जाना है तो सिर्फ control plus down arrow key का यूज करिएगा। क्या करेंगे, control plus down arrow key. जैसे ही डाउन एरो की का यूज करेंगे तो उस एरो के लास्ट में हम चले जाएंगे, ठीक है। तो देखिए लास्ट में हम चले गए, देखिए हम कहाँ पे थे, अब हम इसे पीछे करेंगे तो कितना हमें टाइम लग जाएगा, ठीक है। कितने लास्ट हम कहाँ पे आ गए हैं, लास्ट रो पे हम आ चुके हैं। या, याद रखिएगा control plus down arrow key करेंगे तो लास्ट रो में आ जाएंगे, यानी कि टोटल नंबर ऑफ रोज कितनी होती है ये भी आप जान सकते हैं, ठीक है। One lakh forty eight thousand five hundred fifty six total number of rows होती है। यहाँ पे देखिए हम सिर्फ रोज में आए हैं, ठीक है, याद रखिएगा रोज में। और अगर आप, मैं जहाँ पे थी यानी कि जहां से मैंने किया, यहाँ पे आपको फर्स्ट रो पे जाना है इसी सेल के, तो आपको सिर्फ control plus up arrow key का यूज करना है। अप एरो की जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए हम यहाँ पे आ गए, ठीक है, इस सेल पे आ गए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम फर्स्ट और लास्ट रो या रो में जा सकते हैं। कॉलम में अगर मैं फिर से आपको बता दे रही हूँ, अगर आपको नहीं समझ में आया तो जैसे सपोज that मैं यहाँ पे आ जा रही हूँ, बी वाले बी कॉलम और वन रो है, ठीक है, वन रो है, याद रखिएगा ये रो है। और अगर हमें इसी के लास्ट रो में जाना है, यानी कि बी कॉलम के लास्ट रो में जाना है, तो हम control plus down arrow key का यूज करेंगे। तो देखिए इसी रो के लास्ट में आए, यानी कि बी कॉलम के लास्ट रो में हम आ चुके हैं, याद रखिएगा। फिर control plus up arrow key करेंगे, एरो की का यहाँ पे आपको यूज करना है, अप एरो की करेंगे तो हम ऑटोमेटिक देखिए वन रो और बी कॉलम में हम आ गए हैं। तो चलिए ये बात थी रो की, अगर हमें फ़र्स्ट और लास्ट रो में जाना है। अब बात करते हैं अगर हमें कॉलम, अगर हमें कोई भी लास्ट कॉलम में जाना है तो ये यहाँ आपका रो हो गया। अब इधर हम जाएँगे तो ये कॉलम हो जाएगा, ठीक है। ये आपका इधर अगर ए बी सी डी से जाएँगे तो हमारा कॉलम हो गया। मैंने आपको बताया पहले वन टू थ्री ये हमारी रोज है, ठीक। अब मैं जैसे यहाँ पे हूँ, वन में हूँ, मैं सबसे पहले वन वाले कॉलम में ए में रख लिया। अब मुझे एकदम लास्ट कॉलम में जाना है तो कंट्रोल प्लस क्या करना है आपको, राइट एरो की का यूज करना है। वहाँ पे हमने जब हमें लास्ट में जाना तो control plus down arrow key का यूज किए थे। अब हमें control plus right arrow key हम जैसे ही करेंगे, हम देखिए लास्ट में पहुँच गए। लास्ट कॉलम का नेम है एक्स एफ डी, ठीक, याद रखिएगा नेम भी और कॉलम भी। तो किसी भी अगर हमें कॉलम के लास्ट में जाना है तो वहां सिंपल आप कर्सर रखिए और control plus right arrow key का यूज करिए। अब हमें वापस से जाना है जहां से हम आए थे, यानी कि कंट्रोल हमें वन में यानी कि ए वन में जाना है तो control plus left arrow key का यूज करेंगे। किसका? Control plus left arrow key जैसे ही करेंगे तो हम ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएंगे। तो सपोज that अब हमें ए में है और सिक्स रो में है, ठीक, तो ए कॉलम और सिक्स रो में, अब हमें ये वाले कॉलम से लास्ट में जाना है तो control plus right arrow key करेंगे तो देखिए ये वाले में लास्ट में हम पहुंच गए हैं, ठीक है। और फिर से हमें वापस सिक्स में जाना है तो देखिए ऑलरेडी यहाँ पे आपको यहाँ दिखा रहा है, ठीक है। तो लेफ्ट एरो की का यूज करेंगे और हम यहाँ पे आ जाएंगे। लेफ्ट एरो की का यूज करके control plus left arrow key का यूज करना है। आप फर्स्ट कॉलम में आ जाएंगे, लास्ट कॉलम में जाने के लिए control plus right arrow key का यूज करेंगे, याद रखिएगा। जितने भी मैं आपको यहाँ पे शॉर्टकट की बता रही हूँ एक नोट्स में आप जरूर लिखते जाइएगा। तो चलिए अब नेक्स्ट आते हैं। अगर आपको नेक्स्ट शीट, अब जैसे यहाँ पे मैंने एक शीट वन यूज की है, अब मुझे नेक्स्ट शीट पे जाना है तो या फिर मैं माउस का यूज करूंगी, यहाँ पे प्लस करूंगी तब आऊंगी, ठीक है। अब मुझे माउस का यूज नहीं करना है, बस मुझे इसके आगे नेक्स्ट शीट बढ़ानी है, ठीक है। तो मैं इसको एक बार डिलीट कर दे रही हूँ, मुझे यहाँ पे बस वन शो कर रहा है, मुझे नेक्स्ट शीट बढ़ानी है। तो सिर्फ कंट्रोल प्लस पेज डाउन होता है ना, पेज डाउन की आपको मैंने बताया एक कीबोर्ड वाले कीज में पेज डाउन की को सिर्फ इंटर करना है आपको, पेज डाउन बटन, नेक्स्ट और प्रीवियस, ये हो नहीं रहा है, मैं एक बार करके देखती हूँ यहाँ पे फिर से। कंट्रोल प्लस पेज डाउन की और पेज अप की, देखिए पेज अप की है तो प्रीवियस चले गए और पेज डाउन करें तो हम स्विच करेंगे, मतलब एक तरीके से स्विच कर सकते हैं कंट्रोल प्लस पेज डाउन और पेज अप की का, ठीक। तो मैंने जब डाउन किया तो मैं यहाँ पे नेक्स्ट वर्कशीट में चली गई, ठीक है। और यहाँ पे मैंने क्या किया है, यहाँ पे मैं फिर से आपको बता दे रही हूँ दूसरा एक लेके, क्योंकि यहाँ पे कंट्रोल प्लस एक्सेल करके वहाँ पे वर्कशीट वाली चली गई थी सेकेंड वाली। हम्म तो ये वन आई और ये टू कर दे रही हूँ मैं, ऐड कर ले रही हूँ दो वर्कशीट। अब जैसे मैं वन में हूँ और मुझे स्विच करना है सेकंड में, तो यहाँ पे मैं माउस की मदद से करूंगी या फिर सिंपल आपको करना है control plus down arrow key का यूज करेंगे तो देखिए हम वर्कशीट सेकंड में आ गए, ठीक। आप देख सकते हो यहाँ पे आप देखिए वर्कशीट के यहाँ पे आप आकर यहाँ पे देखिए तो सेल इंक्रीज हो रहा है, तो यहाँ पे आप देखते जाइएगा स्विच। अब आपको वापस में अगर वन में जाना है तो simple control plus page up arrow key का यूज करिएगा। तो आप इस तरीके से शीट में स्विच कर सकते हो विदाउट टचिंग माउस, ठीक। कंट्रोल प्लस शीट अगर नेक्स्ट जानी है, यानी कि नेक्स्ट वर्कशीट में जानी है तो control plus page down arrow button का यूज करेंगे, और अगर आपको वापस यानी प्रीवियस में जानी है तो कंट्रोल प्लस पेज अप का यूज करेंगे। तो अगर नेक्स्ट में जानी है तो पेज डाउन, और अगर आपको प्रीवियस में जानी है तो पेज अप का यूज करेंगे। याद रखिएगा ये स्विच करेगा आपके वर्कशीट पे, लेकिन ऐड आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए अब एक और जानते हैं, अगर आपको करंट डेट चाहिए, आप यहाँ चाहते हो कि मेरी यहाँ पे करंट डेट आ जाए कि आज की डेट क्या है, आपको एम एस एक्सेल में लाना है, तो सिंपल आपको कुछ नहीं करना है, कंट्रोल प्लस आपका सेमी कॉलम को ऑप्शन होता है ना, सिंबल होते हैं, सेमी कॉलम को क्लिक करना है। जैसे ही हम सेमी कॉलम को क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए डेट आ गई है ट्वेंटी, जो आपके सिस्टम में डेट पड़ी है करंट डेट वही आपको यहाँ पे आके मिल जाएगी। याद रखिएगा twenty second seven two thousand twenty two, ठीक। तो ये आपको करंट डेट आपको मिल जाएगी। अब सिर्फ कुछ नहीं करना है, कंट्रोल प्लस सेमी कॉलम का यूज करना है और आपको मिल जाएगी। सॉरी सेमी कॉलम कह रही हूँ, कॉलम और कॉमा वाला यूज करना है आपको, ठीक। तो यहाँ पे आपको सिंपल सा यूज करना है और आपको कंट्रोल प्लस सॉरी हाँ यहाँ पे आपको डेट, करंट डेट आपको मिल जाएगी, ठीक है, याद रखिएगा। तो चलिए अब नेक्स्ट मैं आपको टाइम भी बता दे रही हूँ। अगर आपको टाइम चाहिए और आपको करंट टाइम चाहिए तो कंट्रोल के साथ शिफ्ट को क्लिक करिएगा और सेमी कॉलम को यूज करिएगा। देखिए करंट टाइम भी आपके सामने आ गई है, ठीक। करंट डेट लाना है, करंट टाइम लाना है तो आप इस तरीके से यूज कर सकते हो अपने एम एस एक्सेल में। तो बहुत ही शॉर्ट और यूज़फुल चीज़ थी जो रेगुलर लाइफ में अगर हम एम एस एक्सेल यूज़ कर रहे हैं और हमें सीखना है तो हम इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो याद रखिएगा ये सिंपल सिंपल ट्रिक्स थी एम एस एक्सेल की। आज की वीडियो में इतना ही है।
तो अगर हमें डेट लाना है, टाइम लाना है तो कंट्रोल के साथ आप यूज़ करिए, और अगर आपको टाइम लाना है तो कंट्रोल के साथ शिफ्ट का यूज़ करिएगा, तब सेमी कॉलम लगाइएगा। तो आई थिंक आपको सिंपल से एम एस एक्सेल की शॉर्टकट कीज आ गई होगी। बहुत ही कम, मतलब मैंने थोड़ी सी ही बताई है आज की क्लास में, ताकि आपको सिंपल से ही पहले आप इतनी शॉर्टकट कीज सीख जाएं। तो सबसे पहले मैंने जितनी कीज बताई है उसे एक नोट्स में ज़रूर लिख लीजिएगा, फिर उसका प्रैक्टिकल करिएगा। आप उसका प्रैक्टिकल करेंगे तो आपको ईजिली आने लगेगा किस तरीके से एम एस एक्सेल का यूज़ करना है शॉर्टकट की। तो सबसे पहले प्रैक्टिकल देखिए बहुत ज़रूरी है, कंप्यूटर में प्रैक्टिकल ज़रूर करिए, तभी आप अच्छे से प्रैक्टिकल यानी कि कंप्यूटर सीख पाएंगे। कंप्यूटर में तो आप जानते हो सबसे पहले आपका प्रैक्टिकल ही मस्ट होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए ऐसे ही अगर आप और भी चीज़ें या कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो आज ही डाउनलोड करें The Online Coaching का ऑफिशियल ऐप। वहाँ पे कंप्यूटर के बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, आप वहाँ से कोर्सेज परचेज कर सकते हो, वो भी SHRUTI20 कोड अप्लाई करके। SHRUTI20 कोड कूपन कोड है आपका, आप इसको अप्लाई करके कोई भी कंप्यूटर कोर्सेज में 20% ऑफ पा सकते हो। तो ट्रिपल सी अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो, A D C A 1 year का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो, 6 मंथ का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो, डी सी ए, तो आप वहां से परचेज कर सकते हो। तो डाउनलोड करिए The Online Coaching का ऑफिशियल ऐप, playlist में आपको मिल जाएगा और हमारे डिस्क्रिप्शन में भी उसकी लिंक आपको ऐप की मिल जाएगी, तो वहां से डाउनलोड करें। और कोई भी कंप्यूटर के कोर्सेज, इवन की इंडिविजुअल कोर्सेज जो आपको मोस्टली ऑनलाइन में नहीं मिलेंगे अगर आप इंडिविजुअल कोर्स लेने जाएंगे, जो हमारे प्लेटफॉर्म में आपको मिल रहा है, आपको इंडिविजुअल एडवांस एक्सेल भी मिल जाएगा कोर्स, एम एस वर्ड का भी इंडिविजुअल कोर्स मिल जाएगा, इंटरनेट, अगर आप सिर्फ इंटरनेट सीखना चाहते हो कि मुझे कोई पर्टिकुलर, अगर आप लेंदी कोर्स नहीं लेना चाहते हो, सिर्फ पर्टिकुलर इंटरनेट या नेटवर्किंग या एम एस वर्ड या सिर्फ पावर पॉइंट ही सीखना चाहते हो, तो आप वो भी इंडिविजुअल कोर्स परचेज कर सकते हो हमारे ऐप से। तो चलिए आज की क्लास फिर इतनी ही है। Thanks for watching everyone, bye bye.